हेलो फ्रेंट्स वेल्किमन एलेक्ट्रिकल मंत्रा और मैं हूँ आपका दोस्त गोईन सर्मा आप देख रहे हैं मेरे साथ एलेक्ट्रिकल मंत्रा वो राज का जो हमारा टोपिक रहने वाला दोस्तो वो रहने वाला इंसुलेटर के उपर इंसुलेटर की कल्कुलेशन की वीड request तो ये है insulator तो insulator सबसे पहले हम बात करेंगे insulator होता क्या है what the insulator is insulator आप नाम से ही जैसे suggest हो रहा है दोस्तो insulator, insulator का means क्या है insulator का means है insulator एक ऐसी property होती है किसी भी material की insulating property होती है किसी भी material की जिससे वो क्या करता है current को अपने अंदर से पास होने नहीं देता तो simple भाषा में अगर आप देखें तो insulator वह एक material है या material से बना कुछ भी एक device है, device तो हम नहीं बोल सकते हैं और insulator एक ऐसा material है, एक ऐसे materials का हमने क्या बनाया है एक structure बनाया है, जिस structure से हम क्या करते हैं, current को flow होने से रोकते हैं, माल लेते हैं यह हमारा एक tower है यह देख लेते हैं हमारा इससे आप ज़्यादा better समझेंगे इस video में बने रहें, आप अच्छी बाते सीखेंगे, और इससे साथ-साथ आप calculations के उपर भी जाएंगे, जो कलकी वीडियो होने वाली है दोस्तों, उस वीडियो का base बना रहूं मैं, और इस वीडियो के बाद उस वीडियो को जो calculation है, number of insulator की, उसको हम कैसे समझेंगे, इस वीडियो से आप जानेंगे अगर यह है वीडियो आप देखेंगे, तो वो कलक वीडियो अच्छी समझ में आगी, तो इससे देखते हैं, समझते हैं, क्या होता है insulator, तो insulator मान लेते हैं, यह कोई tower है हमारा, यह वाला आपने tower, अपने घर, नुकड महले में सब कुछ देखा होगा, यह high voltage tower होता है, और इसमें होने के लिए हमने बीच में क्या लगाना पड़ता है यह insulator लगाना पड़ता है ताकि जो voltage, जो current इस conductor में जा रहा है, पास हो रहा है, transmission हो रहा है जिसका, वो इस tower में आए तो इस tower में ना आएने के लिए क्या लगाना पड़ा, insulator बनाना लगाना पड़ा, और तो insulator लगाने के लिए हमने क्या, insulating material यूज गया, तो इसी structures को क्या बोलते हैं insulator बोलते हैं, ताकि हमारा conductor का जो current है, conductor की voltage है, conductor की जो power है वो हमारी tower में नहीं आए tower में आजेगी तो क्या होगा soak लगने के chances हैं, हिजार होने के chances हैं, fire होने के chances हैं, तो इसलिए हम क्या लगाते हैं insulator लगाते हैं, इतना आप बिल्कुल मैंने देशी भाषा में आपको बता दिया है इतना आप बिल्कुल समझ गे होगे, आप देखते हैं number of types, इनके कौन-कौन से types होते हैं, कैसे कैसे यह use होते होंगे तो अगर आप हम जर्नली बात करें, तो जर्नली बात करें, तो number of five types होते हैं, कितने होते हैं, five types होते हैं, तो अगर आप से पूछे, तो insulator जो होते हैं, वो कितने types के होते हैं, यहां से आप notes भी बना सकते हैं, easily अच्छे से आप अगर correlated करेंगे ना तो अच्छे से आप exam में भी लिख सकते हैं अच्छे से आप वाइवा में भी लिख सकते हैं तो numbers of insulators, types of numbers of insulators होते हैं five types के तो ये हो जाता है कि five types के तो होते हैं sir इनको हम कैसे divide करते हैं कि ये 5 तरकार के हैं, तो हम voltage के वेस्ट पे करते हैं, किसके वेस्ट पे करते हैं, voltage के वेस्ट पे करते हैं, high voltage और low voltage की case में, वो भी हम बात करेंगे, पहले देखते हैं, 5 टाइप कौन-कौन से हैं, तो सबसे पहले आते हैं हमारे pin इंसुलेटर, suspension इंसुलेटर, strain इंसुलेटर, और है सेकल इंसुलेटर यह टाइप्स हैं और यह according to voltage यूज होते हैं क्या according to voltage तो 5 टाइप मैंने कौन-कौन सी बताई यह हमने बताई 5 टाइप्स और according to voltage यूज होते हैं हमेशा माल लेते हैं 11 kVA पे कुछ यूज होगा और 33 kVA पे कुछ यूज होगा उससे अबो 66 kVA पे कुछ यूज होगा तो यह था हमारा टाइप्स of टाइप्स कितने हैं बारी बारी हम इस वीडियो में एक के बारे में बात क करेंगे उसकी calculation करेंगे कि number of जो हमने इंसुलेटर लगाए हर एक टाइप की calculation करेंगे बारी बारी एक वीडियो में बनाऊंगा तो ज्यादा लंबा हो जाएगा तो इसलिए हम बारी बारी एक के उपर एक दिन एक के उपर हम discuss करेंगे आपके response के उपर है अगर अच्छा response दे रहे हैं अच्छा वीडियो को share कर रहे हैं तो मैं बनाऊंगा अच्छी वीडियो तो यहाँ पर कितने टाइप होते हैं 5 टाइप हमने यहाँ पर देखे इंसुलेटर के शोरी तो मैंने अभी आपको बताए यह वोल्टेज के उपर डिवाइड होते हैं तो पिन suspension and strain यह यहाँ पर बताया तो लास्ट वाले दो जो लो वोल्टेज पर यूज होते हैं सबसे हाई वोल्टेज पर यह उससे यह और इससे यह ऑगली स्लाइड में क्या कहना चाता है विन suspension and strain यहाँ ए इसका इसका conclusion part इसका calculation part तो बाद में बनाऊँगा मैं कल इसके बारे में एक suspension type insulator के बारे में जो number of disc है उसके बारे में video upload करूँगा तो यहाँ पर आप समझगे pin suspension and strain type insulator are used for medium to high और जो second and stay होता है वो low voltage पर use होता है ऐसा आप समझगे होंगे next slide देखते हैं black slide हम एक के बारे में discuss करेंगे आज only one के बारे में तो suspension type insulator के बारे में हम देख लेते हैं तो suspension type insulator सबसे पहले तो आप screenshot यहाँ से ले suspension insulator numbers of insulator are connected in series to form a string तो क्या यहाँ पर देखा number of यह क्या बोल रहा है number of insulator तो एक मतलब numbers of एक से ज़्यादा एक, दो, तीन, चार, पांच जितने भी required होती है वो required बताऊंगा calculations के उपर होती हम एक लगाना है दो लगाना, तीन लगाना, चार लगाना है उसके वो हमारी voltage के उपर depend करता है वो calculation भी मैं आपको बताऊंगा तो suspension insulator होते हैं वो होते हैं, series में लगे होते हैं क्या लगे होते हैं, insulator जैसे एक लगा, दो लगा, और तीन लगा मालने हैं यहाँ पर हम तीन लगाए हमने तो इस पूरे structure को क्या बोलते हैं इसको बोलते हैं string आप अच्छे से समझेंगे क्या है यह diagram अगर आप देखें तो suspension type insulator का diagram है तो अगर आप देखें यहाँ पर number of insulator लगए है देखो उपर एक लगए है उसके बाद एक, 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 एक करके ऐसे-ईसे joint किये हुए है ऐसे-ईसे joint किये हुए है ना ऐसे जोइंट करता है वो ऐसे बना के ऐसे ये आपने देखा होगा और फिर ऐसे ऐसे जोइंट किया है उसने तो एक एक इस वाले को एक को क्या बोलते हैं डिस्क बोलते हैं क्या बोलते हैं और इस पूरे वाले स्ट्रक्चर को क्या बोलेंगे स्ट्रिंग बोलेंगे और एक जो इंसुलेटर लगा उसको डिस्क बोलेंगे, तो number of series में जब लगे हो ना, डिस्क या इंसुलेटर लगे हो, उसको बोलेंगे suspension type, यानि कि ये suspend होता है यहाँ पर, यहाँ पर क्या होता है, इसमें flexible लाने के लिए, expand होता है, और ये, एक string type होता है, string type कैसा है, कि series में बना होता है, इसकी advantage अब क्या होगी, sorry, इसकी advantage क्या है, ऐसे हमने 1, 2, 3, माल लेते हैं, एक disc इसमें से खराब होगी, उपर ले वाली disc खराब होगी, तो इसकी advantage यही है, कि उपर वाली को हम change कर सकते हैं, माल लेते हैं, pin type insulator था, उसमें एक ही लगा होता है, एक ही, एक ही खराब होगा, तो पूरा जो insulator है, वो हमें change करना पड़ेगा, तो इसमें क्या है, इसमें क्या है, numbers of height, height भी हमें ज्यादा मिल जाती है, और अगर मैं बात करूँ, यहाँ पर समझते हैं, अगर मैं बात करूँ, जो हमारा suspension insulator होता है, तो आप हमेशे याद रखेंगे, फेस वोल्टेज पर हमारा suspension insulator लगता है, फेस वोल्टेज पर और, फेस वोल्टेज पर, जो हमारी एक डिस्क होती है, यह number of disk यहाँ पर लगी है, इनल में से एक डिक होती है वो 11KV पे डिजाईन होती है । कितने KV पे डिजाईन होती है इनल चयों 11KV पे यह दो बात आप याद रखेंगे कल की वीडियो के लिए ताकि आप अच्छा समझें यह था आज का वीडियो मैंने इसमें बेसिक और वीडियो आपको दिया है अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसको share करें और इस वीडियो का जो second part है हम ये calculate करेंगे माल लेते हैं इस तार से 11 केवी 11 केवी माल लेते हैं गई है 11 केवी नहीं गई होगी इससे हम देख रहे हैं 11 केवी इसलिए नहीं गई होगी क्योंकि यहाँ पर number of disk ज्यादा है माल लेते हैं यहाँ पर कितनी केवी गई होगी 440 केवी के लिए हमें ये design कर रहा है क्या 440 केवी के लिए हमें ये design कर रहा है तो ये निकालेंगे, हम कितने number of insulator लगाएं, ये निकालेंगे कल की वीडियो में, तो ये था आज का वीडियो, please subscribe my channel for more update, thank you.